नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों, जब भी आपके फेस पर एक्ने, कील मुहासे, पिंपल्स की समस्या हो जाती है तो वहां पर अक्सर आप क्या करते हैं, मेडिकल स्टोर पे जाते हैं और कोई स्टेरॉइडल क्रीम खरीद के ले आते हैं जो कि आपकी स्किन के लिए जहर होती है, बहुत ही नुकसान करता है स्टेरॉइड। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों clindamycin phosphate gel के बारे में, जो कि इफेक्टिव तरीके से आपके acne pimples की समस्या को ठीक करने का काम करता है। वीडियो आपको बहुत ही ध्यान से देखना है। बात करेंगे कि ये जो clindamycin phosphate gel है ये मेडिकल स्टोर पे आपको किस नाम से मिल जाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जेनरिक नाम से भी अवेलेबल है, यानी कि clindamycin phosphate gel आप बोलेंगे तो मेडिकल स्टोर वाला आपको दे देता है। इसके अलावा दोस्तों जो है clindac a one percent gel आता है इसका, जो कि मिल जाता है। clintop वन परसेंट जेल भी मिल जाता है। तो ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड्स नेम हैं जो कि मेडिकल स्टोर पे आपको इन नामों से ये जेल मिलता है। इस वीडियो में हम पूरा डिटेल में जानेंगे कि ये जो clindamycin phosphate gel है ये कैसे काम करता है, किन किन जो है प्रकार के acne pimples की समस्याओं में आप इसको उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा बात करेंगे कैसे उपयोग करना है, उपयोग करने का सही तरीका क्या है, इसके साइड इफेक्ट क्या कुछ आते हैं, पूरी जानकारी मिलेगी, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। साथ ही अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। दोस्तों अगर मैं बात करूं इसके प्राइस के बारे में कि मिलता कितने का है ये, तो दोस्तों ये जो जेल है अगर आप clindac a one percent gel खरीद रहे हैं तो दो सौ पच्चीस रुपए का 20 ग्राम का ट्यूब आता है जो कि मिल जाता है। इसके अलावा clintop वन परसेंट जेल अगर, अगर आप खरीद रहे हैं तो ये साठ रुपए का 20 ग्राम जेल मिल जाता है। कोई भी सस्ता और अच्छा देख के आप बाई कर सकते हैं जो आपको इजीली से मिल जाए। बात करें कि ये जो clindamycin phosphate gel है ये कैसे काम करता है, तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यही बताना चाहता हूं, अगर मान लीजिए कि आपके बैक्टीरिया के कारण जो है acne pimples की समस्या आ गई है तो वहां पर ये जेल क्या करेगा, बैक्टीरिया को किल करेगा, जिससे भाई acne pimples की समस्या में आपको आराम मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इस जो है clindamycin phosphate gel का उपयोग आखिरकार किन किन समस्याओं में आप कर सकते हैं। तो सबसे जो पहली समस्या है वह एक्ने वुल्गेरिस, जिसको मुहासे बोलते हैं। तो अगर कोई स्त्री हो चाहे पुरुष हो, अगर उसको एक्ने वुल्गेरिस की समस्या है, मुहासे बहुत ज्यादा निकल आए हैं, तो वहां पर इसका उपयोग आप कर सकते हैं। इसमें होता क्या है, तेल और त्वचा की जो मृत कोशिकाएं होती हैं उनके कारण क्या होता है, जो त्वचा में आपके बालों के रोम छिद्र होते हैं वो बंद हो जाते हैं। तो वहां पर क्या होता है भाई, ये आपके मुहासों की समस्या देखने को मिलती है। वहां पे आप इसको उपयोग करेंगे तो ये आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद है।
इसके अलावा दोस्तों जो एक्ने होते हैं, पिंपल्स होते हैं, वो आपके ज्यादातर फेस पर, चेहरे पर ही दिखाई देते हैं। इसके अलावा फॉरहेड पे हो सकते हैं, चेस्ट पर हो सकते हैं, इसके अलावा अपर बैक या फिर शोल्डर पर भी दिखाई दे सकते हैं, तो वहां पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके अगर ब्लैक हेड्स की समस्या हो जाती है तो वहां पर भी आप इसको उपयोग कर सकते हैं। और साथ ही साथ लाल या फिर दर्द भरी जो फुंसियां होती हैं वहां पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं, वहां पर भी ये जेल काफी ज्यादा फायदेमंद है। तो दोस्तों यही clindamycin phosphate gel के मुख्य उपयोग हैं जो कि आपने जाना। आपके अगर acne, pimples, कील मुहासों की समस्याएं नहीं जा रही है तो वहां पर आप इसका उपयोग एक बार कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसको उपयोग कैसे करना है, उपयोग करने का सही तरीका क्या है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपके फेस पे acne pimples की समस्या तो सबसे पहले अपने हाथों को क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद सुखा लेना है। उसके बाद में जो है थोड़ा सा जेल लेकर वहां पे हल्की सी मसाज करना है जहां पर भी कील मुहासों की समस्या है। ये आप जो है थोड़ी देर करें और दिन में दो बार इस जेल को आप उपयोग कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं कि कितने दिनों में इसका असर दिखने लगेगा तो चार से छह सप्ताह तक आप जब लगातार इसका उपयोग करेंगी तो आपको इसके बेहतर रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। तो दोस्तों साइड इफेक्ट इसके कम हैं। साइड इफेक्ट में जहां पे आप इसको लगाएंगे वहां पे जलन महसूस होना, इरिटेशन होना, खुजलाहट महसूस होना, लालिमा आ जाना, स्किन पर रैशेस वगैरह भी दिखाई दे सकते हैं, जो कि इसके मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट हैं। कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे तो इस जेल को फर्दर उपयोग ना करें, साथ ही साथ आप अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो clindamycin phosphate gel के बारे में। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। भैया सब्सक्राइब कर लो ऐसी वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।